ओम शांति, नमस्ते आप सब श्रोताओं को। और आज जो अगर कोई नए श्रोता आए हैं उनके लिए स्पेशली आप इस लिंक पर जा सकते हैं जहाँ पर आप जाकर के योगासन फ्लेक्सिबिलिटी के बारे में सीख सकते हैं, खान पान के बारे में और साथ में नींद के बारे में भी सीख सकते हैं। तो आज बढ़ते हैं एक सौ इक्यानवे ईश्वरीय वरदान में। आज परमपिता परमात्मा हमें क्या कहना चाहते हैं और आज का वरदान सत्यता के बारे में है कि सत्य की नाव हिलेगी डुलेगी लेकिन डूबेगी नहीं। तो देखें परमात्मा कहते क्या विस्तार में। बाबा कहते हैं सत्यता की महानता द्वारा, सत्यता एक महानता है, जहाँ सत्य है वहाँ परमात्मा है, जहाँ झूठ है वहाँ परमात्मा नहीं है, और झूठ थोड़े समय के लिए रहता है, सत्यता लंबी चलती है। लास्ट में कहते भी है ना कि सत्य की हमेशा जीत होती है, तो सत्यमेव विजयते। तो परमात्मा कहते हैं सत्यता की महानता द्वारा सदा खुशी के झूले में झूलने वाले। तो खुशी कहाँ गायब हो जाती है? जहाँ सत्यता तो नहीं होती वहाँ पर बहुत सोचना पड़ता है, बहुत मैनिपुलेट करना पड़ता है। एक संकल्प की जगह जो कि एक ही संकल्प पवित्र हो सकता है या सत्य हो सकता है, उसकी जगह हजार संकल्प बनाने पड़ते हैं उस असत्य को छुपाने के लिए। तो वहाँ पर खुशी नहीं हो सकती क्योंकि वहाँ पर शांति नहीं है। तो परमात्मा कहते हैं सत्यता की महानता द्वारा सदा खुशी के झूले में झूलने वाले अथॉरिटी स्वरूप भवा। तो परमात्मा वर्ल्ड ऑलमाइटी अथॉरिटी है, बिकॉज गॉड इज ट्रुथ, परमात्मा सत्य है। तो वैसे ही परमात्मा चाहते हैं कि हम भी सत्यता के साथ में रहें, मतलब परमात्मा के साथ रहें और उनके ही याद के झूले में झूलते रहें। तो परमात्मा चाहते हैं कि सत्यता की अथॉरिटी स्वरूप बच्चों का गायन है। समझाना चाहते हैं बाबा, सच तो बीठो नच, अगर सत्यता है तो आत्मा नच मतलब नाचती है, अंदर से खुशी से नाचती है। और जहाँ झूठ है उसको फिक्र होती है, चिंता होती है, उसको और सोचना पड़ जाता है। लेकिन जो साधारण होते हैं, सत्य होते हैं, भोले होते हैं, उनको ज़्यादा सोचना नहीं पड़ता। उनको आते हैं झूले आते हैं, वो भी आके समझेंगे किस प्रकार के झूले। तो सत्य की नाव हिलेगी लेकिन डूब नहीं सकती। कोई आएगा आपको कुछ कह देगा, आपकी नाव को हिला देगा, आपकी शांति को हिला सकता है थोड़ी देर के लिए, आपको कुछ कह के चले जा सकता है, आपको नीचे गिराने की कोशिश कर सकता है। लेकिन परमात्मा कहते हैं सत्य की नाव हिलेगी लेकिन डूब नहीं सकती। आप थोड़ी देर हो सकता है हिल जाओ, है ना, क्या राइट है क्या रॉन्ग है, सही में गलत है कि सही में सही है, लेकिन वो थोड़ी देर के संकल्पों का हिलना डुलना होगा, मैंने ऐसे क्या कर दिया, मैंने ऐसे क्या बोल दिया, लेकिन आपको पता चलेगा लास्ट में जाकर के कि सत्यता है ही क्या। जब आप परमात्मा के साथ हो तो आप हिलोगे डुलोगे, मतलब आत्मा रूपी नाव हिलेगी डुलेगी, लेकिन फिर रिलैक्स हो जाएगी, शांत हो जाएगी और फिर से सही रास्ते पे आ जाएगी।
तो परमात्मा कहते हैं, सत्य की नाव हिलेगी लेकिन डूब नहीं सकती। आपको भी कोई कितना भी हिलाने की कोशिश करे, है ना, तूफान आते हैं, जैसे जहाज़ पे भी अगर आप काम करते हैं या अगर आप एरोप्लेन में जाते हैं तो टर्बुलेंस आती है, तूफान आते हैं, लेकिन हमें डेस्टिनेशन तक, अपने मार्ग तक पहुंचना ही पहुंचना है। तो तूफान आएगा, हिलाएगा, डुलाएगा, लोग कुछ कहेंगे, लोग कमेंट करेंगे, लोग टॉन्ट करेंगे, लोग कहेंगे अरे ये तो गलत मार्ग पे घूम रहे हो आप, चल रहे हो आप, ऐसा थोड़ा होता है, ऐसा थोड़ा करना चाहिए। लेकिन जो सत्यता है वो महसूस करी जा सकती है, उसको आप ज्ञान के द्वारा, बोलने के द्वारा नहीं, आप महसूस सिर्फ कर सकते हो। तो परमात्मा कहते हैं आपको भी कोई कितना भी हिलाने की कोशिश करे, लेकिन आप सत्यता की महानता से और ही खुशी के झूले में झूलते हो। हमें पता है कि हमें जितना कोई गलत मार्ग पे या गलत दिशा दिखाने की कोशिश करे या हमें कोई भी कुछ कहे, लेकिन लास्ट में वो हमें और परमात्मा के क्लोज और समीप लेके आता है। क्यों? क्योंकि हमें पता है, अनुभवी हैं हम, कि वो सब कुछ झूठ है। और परमात्मा ने वैसे भी कहा है, झूठी काया, झूठी माया, झूठा सारा संसार। तो दुनिया वालों की बात सुने, दुनिया वालों की बात को माने, दुनिया वालों की बात से अपने अनुभव, अपने फीलिंग्स को अटैच करें कि परमात्मा की बातों से। तो अनुभव के अनुसार पुराने हम अनुभवी हैं कि दुनियावी लोगों की बात मान करके, उनकी कहा, उनकी कहानियाँ सुन करके, कहने वाली बातें मान करके हम जीवन में दुखी दुख पाए हैं। लेकिन जब हम परमात्मा के रास्ते पर चलते हैं तो हमारे जीवन में सुख आ जाता है। तो हिलाते डुलाते हैं, क्वेश्चन मार्क लेके आते हैं, डाउट लेके आते हैं, लाने की कोशिश करते हैं, हिलाते डुलाते हैं, लेकिन परमात्मा कहते हैं जब परमात्मा याद है, सत्यता याद है, तो कोई हिला डुला नहीं सकता आपको। थोड़ी देर के लिए हिला डुला देगा आपको, लेकिन लास्ट में जाकर के आपकी नाव बिल्कुल शांत हो जाएगी। मतलब नाम मतलब आत्मा। फिर बाबा कहते हैं आप सत्यता की महानता से और ही खुशी के झूले में झूलते हो। और रियलाइजेशन होता है कि हाँ देखो कितना भगवान ने जो कहा है कितना सच कहा है। परमात्मा और प्यारा लगता है, परमात्मा की बातें और मीठी लगती हैं और सत्य लगती हैं, और हम और भगवान के पास आते आते हैं। हाँ, हो सकता है हम थोड़ा सा इस तरफ चले जाएं, लेकिन एक जो झूला होता है वो भी तो दोनों तरफ जाता है ना। तो जब तक हम अंधकार की तरफ ना जाएं तब तक हमें जो रोशनी है या प्रकाश है उसकी इज्जत नहीं होती, उसकी वैल्यू नहीं होती। तभी कहते हैं ना, दुख में कोई हर कोई याद करता है लेकिन सुख में करे ना कोई। तो परमात्मा को दुख में हर कोई याद करता है। जब दुख होता है, जब अंधकार होता है जीवन में, तो भगवान भगवान करते हैं। तो इसी तरीके से अगर हमें हिलाने डुलाने आता है या कुछ कहता है ऊंच नीच की बातें, तो हमें भी उस समय जो महसूसता आती है कि हाँ देखो भगवान कितना प्यारा है। और दुनिया वाली आत्माओं की जो कलयुगी आत्मा है उनकी बातों में जाएंगे तो और दुखी हो जाएंगे। इसलिए सीरियस किसको लेना है, परमात्मा को कि औरों को। तो बाबा कहते हैं आप सत्यता की महानता से और ही खुशी के झूले में झूलते हो। वे आपको नहीं हिलाते लेकिन झूले को हिलाते हैं।
मतलब कि हमारी जो सोच है परमात्मा की तरफ और लेके चले जाते हैं, हमारा प्यार परमात्मा के पास और लेके चले जाते हैं। हमें धक्का जब मारते हैं, कोई धक्का लगता है अपने जीवन में, झूले को भी तो धक्का लगना पड़ता है ना। तो हमारे जीवन में जब धक्का लगता है किसी चीज़ का, किसी बात का, किसी इंसान से या किसी परिस्थिति से, तो हमें भगवान और याद आता है और झूला झुलाते हैं और हमें खुशी होती है कि देखो भगवान कितना सत्य है, भगवान के प्रति लगो और दुनिया के पास में जाने के लिए दुनिया से कुछ मांगने की जरूरत नहीं है। ये हिलाना नहीं लेकिन झुलाना है, इसलिए आप उन्हें धन्यवाद दो। तो कोई आपको गाली करे, कोई आपको बुरा भला कहे, कोई आपसे कुछ छीन ले, कोई आपसे कुछ ले ले, कोई आपकी ही चीज़ को आपसे दूर कर दे, तो परमात्मा कहते हैं झुला रहे हैं ना आपको, और भगवान याद आएगा और मैं याद आऊँगा, और झूलो और खुशी में रहो और त्याग करो। परमात्मा कहते हैं इसलिए आप उन्हें धन्यवाद दो कि आप झुलाओ और हम बाप के साथ झूलें। आप हमें और दुख देने की कोशिश करो, हमें और परमात्मा की तरफ जाएंगे। आप हमें और खींचने की कोशिश करो अंधकार में, हम और भगवान को याद करेंगे। तो ये तो नुकसान में भी फायदा हो गया है ना। तो परमात्मा चाहते हैं कि हम हर चीज़ को लाइट लें, अपने आप को भी हल्का रखें। और जैसे कि गुलेल को खींचने के लिए पहले खींचा जाता है तब जाकर के गुलेल छोड़ी जाती है, तो हमें भी कभी-कभी खींचना पड़ता है अपने आप को पीछे, उस तरफ जाना पड़ता है और फिर जाकर के हमें क्या होती है, शक्ति भरनी पड़ती है ताकि हम परमात्मा की तरफ आगे बढ़ पाएँ। तो कोई अगर आपको खींच रहा है, आपको और खींचता जा रहा है पीछे गलत तरफ, तो गलत तरफ नहीं, आप ये सोचिए कि आप पीछे जा रहे हैं और अपनी शक्ति बढ़ा रहे हैं और शक्ति बढ़ा रहे हैं, और आप फिर जब छूट करके आएंगे तो स्विंग करते हुए झूले की तरह परमात्मा की तरफ चलेंगे। तो आज का आपका ये ईश्वरीय वरदान, आप बहुत गहराई से सोचिएगा इसको। सुखी रहिए, खुश रहिए, शांत रहिए, तंदुरुस्त रहिए। ओम शांति।